हाय गाइस नमस्ते and welcome to Happy Puns अगर आप नए हो तो प्लीज़ do follow us और ये व्लॉग है अयोध्या का। हम बनारस गए थे तो हमने सोचा बनारस इतने दूर आ ही गए हैं तो अयोध्या भी चलते हैं, रामलला के दर्शन करते हैं। तो हम बस से गए थे, चार पाँच घंटे लगे थे और शाम का टाइम था, हम होटल में चेक इन करके फटाफट से निकले रामलला के दर्शन के लिए। और यहाँ पर बहुत सारे आपको you know बंदर दिखेंगे। और ये देखो, ये यहाँ पर बहुत सारे शॉप हैं जहाँ पर you know आपको रामलला के पोस्टर्स मिलेंगे, पूजा की सामग्री मिलेगी और भी छोटी छोटी चीज़ें मिलेगी राम भगवान से रिलेटेड। तो हमने सोचा हम भी थोड़ा सा रेडी होके ही राम मंदिर जाएँगे दर्शन करने के लिए। तो हमने पहन लिया था ये जय श्री राम वाले शॉल पतला पतला। उसके बाद ऑन the way जब मंदिर जा रहे थे तो हमने सोचा चलो टीका भी लगा लेते हैं। तो हमने सबने जय श्री राम का टीका लगाया था, बट उन्होंने मुझे शिव जी का लगा दिया था, बट कोई नहीं। उसके बाद ये है मेन पाथवे जहाँ से होते हुए आप राम मंदिर जाते हो और यहाँ पर आपको एक्चुअल भीड़ दिखेगा। और क्योंकि ये मंदिर अभी नया नया बना है तो उसके ऑन the way हमने नोटिस किया कि बहुत सारे शॉप ऐसे थे जो अंडर कंस्ट्रक्शन थे। तो आने वाले टाइम पे ये जो पाथवे है और ब्यूटीफुल और इंगेजिंग होगा। अभी तो सब अंडर कंस्ट्रक्शन ही है। इनफैक्ट मंदिर भी बहुत कुछ था जो अंडर कंस्ट्रक्शन था, बट मंदिर you know जहाँ पर मेन रामलला है वो तो बन चुका है। और ये देखो अच्छा सा ब्यूटीफुल सा सनसेट हो रहा था और काफ़ी भीड़ था, अंदर भी काफ़ी भीड़ था, हमें लाइन लगना पड़ा। और जैसे ही हम अंदर गए वहाँ पर बड़े-बड़े पोस्टर्स और फ़ोटो ऑप्स थे जहाँ पर लोग जाके you know photo खिंचवा रहे थे और हर जगह राम भगवान की तस्वीरें लगी हुई थी। तो ये जो फीलिंग था ना टू वॉक टुवर्ड्स राम भगवान, ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था। और बहुत बड़ा मंदिर है, आपको बहुत चलना पड़ेगा, बट चलने में आपको इतना अच्छा लगेगा ना सोच के कि आप राम लला से मिलने जा रहे हो, वो फीलिंग ही नेक्स्ट लेवल होती है। और जैसे मैंने बोला आपको यहाँ पर आपको कुछ दिखे ना दिखे, बंदर बहुत दिखेंगे। और ये देखो, ये है मंदिर के अंदर का प्रीमाइसेस। यहाँ पर अंदर जाना है, वहाँ पर आप अपने शूज़ रख सकते हो। I think इन्होंने अभी टेम्प्रेरी ऐसा कुछ बनाया हुआ है सेटअप शूज़ के लिए, अंडर कंस्ट्रक्शन है सब कुछ। आ, उसके बाद यहाँ पर हमने अपने बैग्स भी रखे। और ये देखो, ये देखो बंदर, मंदिर के अंदर भी इतने सारे बंदर थे ना। ये देखो, ये था लॉकर, हमने अपने बैग्स वैग्स फ़ोन वोन सब कुछ रखा। बहुत ही प्यारा सा दर्शन हुआ हमारा, हमने रामलला को देखा, अच्छे से निहारा फॉर गुड टेन फिफ्टीन मिनट्स। फिर हम मंदिर से बाहर निकले और हम जा रहे थे अपने नेक्स्ट लोकेशन पे, पर जाते जाते देखो हम कैसे गाना गा रहे थे।
बैठे हैं मेरे सीने में श्री राम।
जानकी बैठे हैं मेरे सीने में।
फिर हम जा रहे थे सरयू रिवर शाम की आरती देखने के लिए और ये ऑन द वे आप अयोध्या देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा था और lighten up you know almost Diwali वाली फीलिंग आ रही थी यहाँ पर। और मैं आपको सरयू रिवर का थोड़ा सा इम्पोर्टेंस बताती हूँ। ये वही रिवर है जहाँ पर श्री राम जी, सीता जी और लक्ष्मण जी ने चौदह साल के वनवास जाने से पहले पूजा किया था और प्रेयर किया था कि उनका सफ़र जो है वो सेफ़ रहे। तो बहुत मान्यता है इस रिवर का, तो आप अगर अयोध्या जाओगे तो डेफिनेटली वहाँ भी जाना। और ये आरती बहुत ही ब्यूटीफुल हो रहा था यहाँ पर। आरती के बाद हम गए सरयू रिवर के पास to offer our prayers to the river. और यहाँ पर हमने लिया था एक दिया और कुछ फ्लावर्स। और ये देखो ये मैं हूँ, तो मैंने भी बहुत अच्छे से प्रेयर किया, राम जी को याद किया और बहुत ही अच्छा लगा। और यहाँ पर देखो आप बहुत सारा दिया जल रहा था, पानी में फ्लोट कर रहा था और मैं भी ट्राई कर रही थी कि मेरा भी दिया कहीं डूब ना जाए, तो मैं you know थोड़ा घबरा घबरा के कर रही थी। और ये देखो ये है मेरी फूफू, फूफू भी बहुत सारा दिया लेके आई थी और मम्मी भी थी आगे। ये देखो पिंक सूट में मम्मी ने भी you know नमस्ते किया पानी को, उसमें फूल डाले, दिया जलाया। और हम जा रहे थे हनुमान मंदिर। और ये देखो अयोध्या में उन्होंने ऐसे ब्यूटीफुल सा सेटअप बनाया हुआ जहाँ पर जाके दर्शन करते लोग, फोटो खिंचवाते हैं। देखो ये है डिजिटल इंडिया, ऐसे रास्ते में आपको ना डिजिटल रंगोली देखने को मिलेगा, काफ़ी सुंदर सा। और ये है हनुमान मंदिर, आप रामलला के दर्शन करोगे तो डेफिनेटली हनुमान जी के भी दर्शन करने होंगे आपको। यहाँ पर बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं, सीढ़ियों के ऊपर चढ़ के ये देखो ये है मंदिर, हनुमान मंदिर। काफ़ी भीड़ था यहाँ पर भी, बट हमारे अच्छे से दर्शन हो गए यहाँ पर भी और राम मंदिर में भी। उसके बाद हमें पता चला कि यहाँ पर कहीं भंडारा भी लगता है, तो हम थोड़े एक्साइटेड हो गए। उसके बाद हम निकले भंडारा के लिए, रात के नौ बज चुके थे लगभग घूमते घूमते। लेकिन आप भीड़ देखो, लाइट्स देखो, आपको लगेगा नहीं कि नौ बजे रात के। उसके बाद हम गए राम रसोई, यहाँ से हमने पर्ची कटवाया। हमें लगा कुछ पैसे लगेंगे, बट उन्होंने बोला सिर्फ पर्ची कटवाना है और आप आराम से खा भंडारा खा सकते हो। बस आपको बोलना है आपको जाना है अमावा राम मंदिर, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो आपको मिसगाइड करेंगे, बोलेंगे नहीं यहाँ पर भंडारा नहीं मिलता है and all of that. But आप बस अमावा राम मंदिर पूछते पूछते जाना। और ये देखो हम जैसे गए हमारे लिए प्लेट्स लगे भंडारा में, और फूफू और मानसी का फर्स्ट टाइम था भंडारा में। और ये देखो ये कितने फ़नी तरीके से हमें ग्लास दे रहा था।
जय श्री राम, धन्यवाद। और सच बताऊँ तो मेरा एक्सपेक्टेशन था कि भंडारा में थोड़ा बहुत कुछ मिल जाएगा, क्योंकि मासेस के लिए होता है वो सब खाना, बट इतने सारे आइटम थे वहाँ पर। खिचड़ी था और घी भी डाल के दिया था भाई। उसके बाद पूड़ियाँ थी, पापड़ था, चना आलू की सब्ज़ी थी, चोखा था, पिकल था, कुछ उन्होंने चिप्स भी दिए हुए थे। और यहाँ तक तो देखो शिव जी भी आए हुए थे खाना खाने के लिए। <laughs> अच्छे से खाना पीना खाया, बहुत ही टेस्टी भंडारा था। उसके बाद हम निकले अपने होटल की ओर। रात के ऑलमोस्ट बारह बज चुके थे, तो इन्होंने पिया लस्सी। उसके बाद ये ई रिक्शा वाले भैया आ गए थे जिसको हमने पहले से बुक करके रखा हुआ था। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हमें निकलना था वापस बनारस के लिए, क्योंकि बनारस से हमारा ट्रेन था फॉर रांची। पर जाने से पहले हम गए थे सालिग्राम पत्थर देखने के लिए जो नेपाल से आया था। उसके बाद थोड़ा बहुत हमने चाय नाश्ता किया। उसके बाद कैब पकड़ के हमने कैब बुक किया था from Ayodhya to Banaras. Cab book करके आराम से बैठ के खाते पीते, यहाँ समोसा खाया था और ये लौंग लता था, हाँ ये सब खाते पीते हम पहुँच गए बनारस रेलवे स्टेशन। यहाँ से हमने पकड़ा वंदे भारत ट्रेन और यहाँ पर भी बहुत कुछ खाने को लिए दिया था हमें। ये सब खाते पीते हम पहुँच गए रांची अपने घर रात के ऑलमोस्ट बारह बजे। फिर नहा धोआ के थोड़ा सा स्किन केयर करके यहाँ पर समायरा मेरा एक्टिंग कर रही है। बस दैट्स ऑल, बाय।